यहाँ जो हम बार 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 बात करते हैं के उद्देश से क्या है और हमारा क्या अबजेक्ट है और नो बजे हम अबजेक्ट बताते हैं हमारा उद्देश से बड़ा ही सिंपल है, यानि जो कंसेप्ट है वो सबसे साधरन है, सबसे सीधा साधा है, सबसे सरल है, इतना सरल है कि हर व्यक्ति उसको रोज इस्तमाल करता है, अगर अपने घर में इस्तमाल करने कोशित करता है, समाज में नहीं करता, बस यहाँ थोड़ा सा अंतर है, कंसेप्ट है हमारा जोड़ना है और जोड़ना है, और हर व्यक्ति अपने परिवार को जोड़ के रखता है, उससे जुड़ा रहता है, साम को परिवार के साथ खाना खाता है सोवेगो परिवार के उदेख भाल करता हुआ अपने काम पे जाता है महिला पुरे दिन परिवार को जोड़ कर रखती है परिवार अगर दो तिन परिवार साथ रहते हों तो उनको भी जोड़ कर रखते हैं बड़े बुड़े कहते हैं कि देखो अगर जुड़के रहोगे तो महले में धाक रहेगी और कोई परिशानी आने से पहले ही दूर चली जाएगी और हम भी अपने बच्चों को सभी कहते हैं कि भाया साथ साथ रहना चाहें कितनी परिशानी हो कितनी हारी हो कितनी बीमारी हो कितनी तकलीफ हो या कुछ भी हो मिल बाट के खाना मिल बाट के रहना और हर एक माबाप की एक इच्छा होती है कि उसके अगर चार बच्छे हैं तो चारों के चारों बच्छे जीवन भर कुछ खाने को लाए हो क्या यह हर एक माबाप की इच्छा होती है कि चारों बच्छे एक साथ रहें और उनके बच्चे भी एक साथ रहें वो अलग बात है कि बच्चे किसी कारण से या किसी ना कारण से नौकी बहार लगी बैपार बहार हो गया या कोई बात हो गया वो अलग हो जाते हैं होना नहीं चाहिए ठीक वैसे ही समाज के अंदर अब बहुत बड़ी आ आने वाली है और जो चल रही है उस आफ़त का एक ही इलाज है कि हमको खटा हो जाना चाहिए जुड़ जाना चाहिए वो जो आफ़त है वो लगबग आ चुकी है आफ़त यह है कि हमें बावा साब अमबेटकर ने मौत के मुह से बापस खीचा हम लगबग खतम हो चुके थे कि बावा साब अमबेटकर आगे और बावा साब अमबेटकर ने हमको जीना सिखाया हमको रोजी रोटी का प्रवंद किया हमको इज़त दी सारे मान सम्मान दिये ऐसा नहीं है कि ब अबिटकर ने हम को बताया है कि हम नागवनसी लोग रहें और हम राजा रहें हैं सम्राट असो के समय हम राजा रहे हैं हम धम को चलाय करते थे हम विश्व गुरू रहे हैं बुद्ध के रूप में हम ब्यापारी रहे हैं अनाग पिंड़क के रूप में सुदत के रूप में हम जीवक के रूप में डॉक्टर रहे हैं पूरी यूनिवस्टी हमने चलाई हैं बारे एक बारी यूनिवस्टी में हैं हम पत्थर लिखने वाले रहे हैं तो हम लिखाया भी हैं लेखक भी रहे हैं जो हम लिखते थे तो हम पड़े लिखे थे तो हम पत्थरों की किताब को असोग के समय तो हम सैनापती, सैनिक भी थे, हम कमांडर भी थे, हम ब्रिगेडर भी थे, हम मेजर भी थे, हम जर्नल भी थे, क्या नहीं थे हम, सारा खेती हम करते थे, तो कसक और किसान भी हम थे, और सारा वैपार हम करते थे, तो वैपारी भी हम थे, यानि हम असोग के समय से भी कम जिनको नहीं बोलते तो बंबन अलग थे आशोग की पत्थरों की किताब में लिखा हुआ है बंमन सब और हमारे लिए समठ सभी लिखा हुआ है तो हमन समठ थे और बुद्ध का एक ही संग होता था जिसको बुद्धका संग यानि संग संगंग सरनंग अच्छामी बोला करते थे तो यह जो संगंग सरनंग अच्छामी जो संग बुद्ध के समय हमारा सारा रहा तब हमारी कोई जात रही होती थी और बुद्ध के समय तो वर्ण भी नहीं होते थे कोई कह सकता है बुद्ध तो छत्रिय हैं छह सब्दी नहीं है प खिखतिया सब्द है जब आपने इसको चेथ्र बना दिया बाद मैं जब इसको modified संट्सकाय Teams किया गया तो खेटिया लोग थे खाती मिलते हैं खटी मिलतें खेटिया मिलते हैं तो यह जो आपने खत Culächनि नहीं देखिए है जो शुद्र सब्द का शै नहीं है, सै बुद्ध ने कभी बोला यह नहीं, सिर्फ एक सै होता था जो मेरे नाम में आता है सुभीर, या जो समण में आता है सै, यानि हम सुद्ध लोग थे, सुद्ध का मतलब प्योर बिल्कुल एकदम हंडेट परसेंट मन से सुद्ध जिसमें को साफ साफ दी नहीं है, तो यह पश्ट रूप से साफ साफ उसमें लिखा हुआ है, तो हम असोक के समय जो महान लोग थे, और सारे के सारे हम राजा के परिवार और किसान के परिवार और लेखक के परिवार और इंजिनर के परिवार और ब्यापारी के परिवार के लोग थे तो हम आज भी वहीं हैं, तो उस समय जो संग होता था हमारा, उस संग में एक सक्ति थी, जिसको संगे सत्ती बुला करते थे, सत्ती, क्योंकि शैतो था नहीं, तो शक्ती सत्तो बाद में बना है, संसकाइद करके बाद में बनाया गया है, संगे सत्ती, यानि इखटे होने में स बज्जी जो लोग हैं वैसाली के वो हर हपते यानि साथ दिर में एक वार इखटे होते हैं उस इखटे होने को सन्नीपात बहुल बोलते हैं और सन्नीपात को बाद में सम्मिलन करके बोलने लगे यानि वो सम्मिलन करते हैं इसलिए उनको कोई हरा नहीं सकता क्योंकि वो एक निड़ने देते हैं और उनके जो निड़ने हैं बहुमत का अधार होते हैं वहां कोई व्यक्ति नेता नहीं होता और वो पैसा भी खटा नहीं करते हैं वहां कोई राजा भी नहीं होता वो गण परिशत होती है गण परिशा होती है यानि परिशत तो बाद में सब बनाए पर पानी वेस्ता है वही संग असोक ने बहुत मजबूत बनाया जब तक वह संग रहा यानि हम इखटे रहे तब तक सब चीज हमारे पास रही और जब हम असंग हो गए हमारा संग तूट गया फिर हमारी सिक्षा भी चली गई हमारा वैपार भी चला गया हमारा रोजगार भी चला गया हमारी इंडिस्ट्री चली गयी हमारा जो सैना में रुतबा था कमांडा जनर होते थे वो भी चला गया और इस्तिधि ऐसी हो गई कि हमारे खेत्कृत में चले गए हमको मजदूर बनना पड़ा और मजदूर भी ऐसा जो टट्की उठाता हो और जो मरे जानवर को उठाता हो वह ऐसा काम करने वाले क्योंकि हमने सरंडर नहीं किया कभी हम लड़ते रहे जीतने के लिए लड़ते रहे और हम मरे का मास खा के जिंदर रहे इस्तिती हमारे इतनी खराब हो गई तब बावा साब अमबेटकर आए और बावा साब अमबेटकर ने हम को वहां से उठाया जहां हम लगबग मर चुके थे तो हम इस इस्तिती में अब दोवारा पूँचे कि हम दोवारा से इंजिन Gue dr. बने लेकख बने राइटर बने दोवारा से अब हम क्ले के मालिक बने अगर हमारे सारे बच्चे पढ़ लिखे नीरे बन जाएंगे, हमारे सारे बच्चे पढ़ लिखे अफसर बन जाएंगे, जज बन जाएंगे, वकील बन जाएंगे, दुकानदार बन जाएंगे, सब लोग जब बाहर जाना शुरू कर देंगे, पढ़ लिखे हो जाएंगे, तो लेवर का काम कौन करेगा, चमड़ी का काम कौन करेगा, टट्टी उठने काम कौन करेगा, इस बात का जगड़ा देखते हुए, उन्हों लोगों ने हमारे रास्ते बंद कर दियो, हमारा जो छोटा सा हिस्सा में मिला था, सेपरेट इलेक्टरोल के बद्दे जिसको कर दिया, हमारे जो बच्चे पड़े लिखे हैं, उनके रास्ते में बाधा लगा दी, यानि वो मेरिट में भी उपर आ रहे हैं, मगर फिर भी एक रिस्टिक्शन लगा दी, कि मेरिट में भी अगर उपर आएंगे, तो नोकरी उतनी ही मिलेंगी, जितनी परसंटेज में है इससे ज्यादा नहीं मिलेंगी, तो यानि मेरिट में आने के बाद भी, मेरिट वारे जो बच्चे हैं, उनको नोकरी नहीं मिल रही है, और अब सरकाई नोकरी खतम है, चाहें बड़ी है, च्छोटी है, क्यों भी लेटल एंट्री है, और अभी एक रेलवे में तो एक एड जिसमें साफ लिखा हुआ है, कि वैसे कि इतने बच्चे हमें चाहिए, तो अब कास्ट के हिसाब से भी नोकरी आने लगी है, और इसको रोकने का कहीं कोई दू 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 तक दिखाई देता नहीं, क्या करना है, क्या करना है, इस से में दुकान हमारे पास है नहीं, जावा साफ हमें जहां से लेके आये थे, हम तो वहीं पहुंच जाएंगे, बलकर उससे भी ज्यादा इस्तिती खराब हो जाएगी, पढ़े लिखे बच्चे तो वो काम भी नहीं कर सकते, जो हमारे बाददानों ने कर लिया, फिर करेंगे क्या, ये इसलिए ठीक ऐसा है, क से पीछे वाले लोगों का क्या हलत होगी, ये सोच के भी आदमी काम जाता है, हमारे जैसा, कि हमारी स्थिती इतनी खतनाक है, कि अब हम कहीं के नहीं रहेंगे, तो एक स्थिती दिखाई देती है, इससर निकलने के नहीं थे, एक बात समझ में आती है, कि इसको कैसे साथ नहीं पाए क्योंकि बावा साथ संग उनके साथ नहीं था अके लिए थे वरना वह राइट वर्क भी इसमें डाल के जाते कि काम का धिकार है काम नहीं मिलेगा तो बेरोजगार मिलेगा दुनिया के देशों मैंसा होता है मगर यहां संविधान में यह नहीं हो पाया कि कार पैसा दे चाहें अगर वह रोजगार है तो बेरोजगार है तो भी वह राइट वर का काम नहीं है यानि राइट वर्क में नहीं है मगर वह आ सकता है कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है क्योंकि संविधान यह कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी संविधान में हिस् градii है अगर आपकी संख्यां 50% है तो फिर जैसा आप कहोगे मैं वैसा करूँगा एसा संब्धान कहता है तो लोगों को यकीन नहीं होता क्या ऐसा विए हो सकता है है अशुर्दी कि MP MPLA की भी आवस्कता नहीं है अगर आप 25% हैं तो को आपकी c concern मानेगा सारे नीयम मानेगा जो आपके अधिकार चले गए वह भी देगा और भी देगा इसका एक कोदह रांट दो अप्रेल अठारे को बारबार बताया जाता है कि दो दो अप्रेल अठारेे को जने हमारा एक गंटे के लिए आये छड़क पे तो आधा एक पन्ना जुड़ गया वह चोओविस घंटे के लिए आते तो दो पन्ने जुड़ जाते तो पर्मानें इंत अगर विखटे हैं जुड़े हैं जैसे सिख लोग जुड़े हैं जैसे हिसाई लोग जुड़े हैं जैसे और लोग जुड़े हैं तो फिर हमारा कोई अधिकार जाता है नहीं और कोई अट्रोशिटीज होती भी नहीं क्योंकि जो संग में लोग होते हैं उन पे कोई भी अत्याचा नहीं होता जो मदुमक्या हैं वो भी संग में रहती है वो अत्याचार करती हैं लोगों पर काट काट कर उन्हें कोई नहीं काटता कौन लड़ेगा उनसे इतनी संक्यामर इखटी है जला साथ भेला फालोगे वो भेला अगर मारोगे कंकल मारोगे तो वह आपके पीछे कर लेता है और जब शेर होते हैं कितने ताकतवार होते हैं वह भी जुंड में रहते हैं जंगल का प्रगति का नियम है कि हर जानवा चाहें चोटा है चीटी है जया है मदुमक्की है चाहे हिरन है चाहें भेड हैं चाहें बकरी हैं सब जुंड में रहते हैं क्योंकि सब को पता है कि दुप उस्टे कर से बसते हैं तो कि वो एक साथ पेड़ रहते हैं तब वो बसते हैं तो जंगल का नियम है कि एक साथ रहेगा तो सुक्षा रहेगी तो बचेगा और अगर अलग रहेगा तो कोई ना कोई शिकार कर देगा हर जिगे अजगर बैठे हुए हर जिगे साफ बैठे हुए हर जिगे शेर बैठे हुए कोई भी कहीं मारके खा जाएगा अकेला जानवर जंगल में कभी नहीं बसता है इसी तरह हमारे जितने लोग जो कबीले में रहे वो बच गए और जो इकटे रहे वो ब हमें पिटाई कर देता है कभी हाथ बानता है कभी जोपड़ी माग लगा देता है कभी किसी तरह से कभी किसी तरह से कभी किसी तरह से कभी गाली से कभी मुर्गा बना के कभी मुर्गी बनागे हर तरह से होता है अती जब हो जाती है जब लातकार भी होते हैं और मडर भी होते हैं तो ये सारे रुक सकते हैं ये खतम हो सकते हैं इसको किसी से हाथ जोड़ने ही जो तो नहीं है किसी के आगे क्योंकि पिटने के बाद आप सरकार के पास जाओ या पुलिस के पास ज है उनका बजार है उनकी मार्केट है जो चायते वो करते हैं तो तीस करोड़ों लोग बहुत होते हैं तीस करोड़ों के तो देश भी बहुत कम है यानि यह तो देश से भी ज्यादा लोग है और हम अगर समण समाज की बात करें तो वह तो 120 करोड़ है यानि समण में सारे के सा तो वो 120 करोड़ है अभी जादा लोगों को समझ में नहीं आती है तो कम से कम सुड़काश के लोगों को समझ में आ सकती है वो तो समण संग के लोग है वो तो डॉक्टर मेटकर को मानते हैं वो तो बुद्ध को मानते हैं वो तो पैरियार को मानते हैं वो जोतिवाफले को मान गोड़ीं ही विल्स हुशा कि इसिह नहीं होगई हमारे बुजुर्ग भी की रख böl्ड़ हम एकटे नहीं होते क्यों होते हम तो इकतभड़ा होना चाहे प्रॉटे हम तो साध्हान आदमी है हैं जो असादारन आदमी हैं जिनको हम नेता कहते हैं उन्होंने 51 लाक टोटल भारत में संटन है सब्सक्रामाजिक और रखें और हजारों संग्ठन ऐसे हैं जो दलबल के और इन सब के बनाए हुए हैं राजनीतिक हजारों हैं तो यह जो लाखों संग्ठन हैं होना तो यह चाहिए कि लाखों संग्ठन हैं तो जल्दी फायदा होना चाहिए मगर कैसे हो क्योंकि सम्धान तो कहता इखटे हो के आई ये और ये संग्टन इखटा नहीं होने देते ये कहते मेरा संग्टन अच्छा है मेरा संग्टन अच्छा है मेरा संग्टन अच्छा है और ये थोड़े थोड़े लोगों का गुरूब बना के रहते हैं इसदारी के न अगर आदमी कई बाहर चला जाएगा तो पैसा उसको देगा तो पैसा नहीं जाना चाहिए यह सब से बड़ी बिमारी है जो हमको इक्षटा नहीं नहीं होने देना है और यह सारे संग्टन इक खटे होने बहुत जरूरी है इसलिए अगर आप पैसा देना बंद कर देंगे इनको और इनसे यह कहेंगे कि देखो भाई इखटे होने के लिए पहले बाद तो पैसे की आप सकता है नहीं इखटे होने के लिए आदमी खटा होना या पैसा एकटा करना है आदमी खटा होना तो पैसे की खटे करने की जोत नहीं है दूसरा यह है कि आप पहले ख लाय थे वो सारे चिलेगे इसका मतलब तुम जो काम कर Pharaoh विए वो हो काम अच्छा होता तो हमारे सारे खालते बापस आते मगर आए नहीं है ये बात उनको समझानी ये बात उनको बतानी है येबात उनको कहना है कि हम जब तक पैसा नहीं देंगे, जब तक कि आप सब लोग इखटे नहीं हो जाएंगे, जब पैसा नहीं देंगे आप लोग, तो उनको मजबूरी में खटा होना पड़ेगा, और जब वो इखटे होंगे, तब हमारा लाब होगा, तब हमारा फ्रायता होगा, तब संख्या ज्यादा होगी तब दो अप्रेल अठारे की जड़े हैं हमें हमारे अधिकार वापस मिलेंगे तो इसके परणा माने सुरू हो गए हैं मेरे पास कैई सारे नेताओं के फोन आए उन्हें यह कहा जी कि आप संथनों को पैसा देने के लिए क्यों मना कर रहे हो अरे आप भी ले है तो लोग खाना नहीं खाएंगे जिसको खाना खाना होगा वह अपना खाना ले आएगा खाने के नाम पर टेंट के नाम पर माइक के नाम पर माला के नाम पर मंच के नाम पर फूलों के नाम पर यह सब पैसा लेते हो यह बरवाज जाता है पैसा कोई काम नहीं होता अलग तुम कुम तो क्यांती हुआ हैं तुम को पूराया बुलकुल जान सटinação करते जब मरे का मास खाने कि शिती आएगी तो ईसा उन कहो ऐसा उनको पूछो क्यों लगाते तो पैसे की आवसकता कहीं होती नहीं इसलिए समर्संग में यह नियम है कि समर्संग कभी भी पॉब्लिक से पैसे नहीं लेगा यानि हम पॉब्लिक से पैसे नहीं लेंगे कभी भी कोई व्यक्ति अगर पॉब्लिक से पैसे लेता हूँ कि पैसे मंग रहा है पबलिक से कोई झंदा नहीं कोई धंदा नहीं समंढर संग के कुई आ खुद है क्योंग है पहले होते हैं फिर उनका हाँस लगता है फिर महां मीटिंग होती है फिर समस्या आती है उस मस्यां करना कैसे कैसे करना मेंबर है क्योंकि इसके दो के मेंबर हैं एक नॉर्मल मेंबर सीप जो सभी तरह के पास हैं और एक सक्रे काम जो कर रहे हैं हमारे जैसे साथ रहना लोग हैं वो इसमें डिशाइड करते हैं इसमें बहुत हो रहे हैं आप भी अगर सक्रीमेंब्र बनना चाहते हैं तो बाद देखिए लिए तसनी कीजिए अपने पसंद कीजिए कैसे काम 성 confession member बन जाए तो सक्रे बेंबर जो समर्व संग में होते हैं तो यहां मंचमालागे चलती यहां मंचमाला 60 कि यहां पैसे भी नहीं खटे किया जाते हैं यहां कोई आदमी आये हैं तो सौसर पर डालेंगे सब जगे लेंगे वना तो कोई पार्क है कोई कभीर भवन है कोई अम्बिड का भवन है कोई कहीं कोई किसी की च्छत है किसी कोई जगे ऐसी है पेड़ के नीचे है च्छाएं के नीचे पार्क में तो कोशिस करते हैं कि फिरी की जगे के मिल जाए कोई बुद्वियार वगएरा हो कोई बालवी की भवन हो कोई गाड की भवन हो तो वहाँ काम चला ले दें तो इसका काम कैसे चल रहा है इस समढ़संग का जो काम है वह बड़ा आसान और बहुत आराम से चल रहा है अब जगे जगे एक्ट्वल मीटिंग होने ल कि अगर हम इखटे हो जाएंगे तो हम जीत जाएंगे हम जुडेंगे तो हम जीत जाएंगे जो इस बात में यकीन करते हैं वो सारे लोग महां इखटे हो रहे हैं और महां जगे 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 जो जहां जैसे खटा रहो वैसा इकटा होता जा रहा है तो मह के अंदर मीटिंग होने जा रही है 25 दिसंबर को डॉक्टरों की पूर इंडिया के डॉक्टरों की मीटिंग है जो लखनों के अंदर है उसमें अगर आना चाहिए तो ता सकते हैं वह थोड़ी महंगी है क्योंकि डॉक्टर ने अपने आपको रिजोट्स में बलाया है और वह 300 रुपए फॉल के अघर है या आप मीटिंग कर सकते हैं तो आप मीटिंग लगाईए या इसका इसका वीडियो आती है Penal यह यूट्यूब चीज होती है कैसे नहीं यह सारी है एक ही हमारा उद्देश से है जुड़ना है और जुड़ना है क्योंकि जुड़ेंगे तो जीतेंगे पहले भी जुड़ेंगे तब भी जीतेंगे फिर जुड़ें हम बावा सामने जुड़ें हमको भात गड़राज संग बराया फिर हम जी सकते पिर दिक्कत हो जाएगी क्योंकि सम्विधान तो कहता है कि जितनी संक्या जितनी भारी ज garbage ईतनी बात मान लेगा मगर सम्विधान नहीं रहेगा तो बात कौन मानेстा फिर तो गरतन से राज संत्र हो जाएगा और राज तन्ट हो सम्विधान चला गया फिर मनुस्मर्ती आ गई फिर दुबारा सम्विधान आ गया फिर मनुस्मर्ती आ सकती है फिर सम्विधान आ सकता है इसलिए कोसिस करें कि जितनी जल्दी हो सके इतनी जल्दी खटे हो जाएं क्योंकि एक वार सम्विधान चला गया तो दुबारा सम्व करने में बहुत ताकत अकल दगानी पड़ती है और वो होना भी वड़ा मुश्किल होता है वो फिर उसमें बहुत समय लगता है साल दो साल तीन साल चार साल पांस वाल लग सकते हैं इसलिए समिधान को मत जाने दो अपने हाद से और इखटे हो जाओ और लोगों को रस्तिं होता वो भी मरा हुआ होता है पड़े लिके हैं गुने हैं तो उसी ही इनुशार ही काम बिलना चाहिए उसलिए जिद्ध है जुड़ने की जुड़ेंगे जीतेंगे धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद दम्मं सरेनं गच्छामू तुम्तियं पी बुद्धं सेनं गच्छामू दूतियं पी दम्मं मरसलू गच्छामू दूतियं पी बुद्धं गच्छामू बुठियां पी सरु शरु बच्छामू ततियां पी बुद्धों सरु बच्छामू ततियं पी धुतंग सर्णं कच्छामी ततियं पी धम्ममर सर्णं कच्छामी ततियं पी धुतंग सर्णं कच्छामी सादू, सादू